अस्सलाम वालेकुम आज हम पनीर के पराठे बनाएंगे। पनीर के पराठे तो आपने पहले भी बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप मेरे मेथड से बनाएं, आप पुराने सारे तरीके भूल जाएंगे। ये आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं इनको हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आटा गूंद लेते हैं। एक बोल लेंगे, इसमें एक कप गेहूं का आटा और एक कप मैदा डालेंगे। आप चाहें तो सिर्फ गेहूं के आटे में भी ये पराठे बना सकते हैं। आधा टीस्पून के करीब इसमें नमक डाल देंगे और दो टेबल स्पून के करीब तेल डाल देंगे। अब हमें इसका एक स्टिफ आटा गूंदना है, बहुत मुलायम नहीं गूंदेंगे, थोड़ा सा स्टिफ रखेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका आटा गूंद लेते हैं। कोशिश करें पराठे के लिए आप जब भी आटा गूंदें तो उसको बहुत मुलायम ना गूंदें, थोड़ा सा स्टिफ गूंदें तो आपका जो पराठे बनेंगे ना बहुत अच्छे बनकर तैयार होंगे। तो अच्छी तरह से पंच लगाकर हम इसको गूंद लेते हैं और एकदम चिकना कर लेते हैं। तो आटा अच्छी तरह से गूंद चुका है। अब ऊपर हल्का सा तेल लगा देंगे जिससे कि इसकी ऊपरी परत सूखेगी नहीं। अब इसको हम ढककर 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे जिससे कि आटे में इलास्टिसिटी आएगी और पराठे एकदम चिकने बनकर तैयार होंगे। जब तक आटा रेस्ट कर रहा है यहाँ पर हम paneer ग्रेट कर लेते हैं। ये तकरीबन 200 ग्राम paneer है। इसको हम ग्रेट कर लेते हैं, या तो आप हाथों से भी इसको क्रम्बल कर सकते हैं, जैसा आपके लिए सहूलियत हो वैसा कर लीजिएगा। अब paneer की Stuffing के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए हम लहसुन और अदरक को थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। तो आधा इंच के अदरक और दो लहसुन के क्लोव्स लिए मैंने, इनको हम इस तरह से कूट लेते हैं, या फिर आप मिक्सी के जार में भी इसको आप दरदरा पीस सकते हैं। तो इस तरह मैंने इसको दरदरा सा कूट लिया है, रख देते हैं इसको एक साइड में। और अब ले लेते हैं एक पैन और इसमें थोड़ा सा तेल डाल लेते हैं। डेढ़ से दो टेबल स्पून मैंने तेल गरम कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा और इसको हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा ज़ीरा क्रैकल हो गया। अब इसमें एक से दो हरी मिर्च डाल देंगे, या फिर हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं आप। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब हमने जो लहसुन और अदरक कूटा है वो हमें इसमें डाल देना है और इसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, जिससे कि अदरक और लहसुन की जो रॉनेस है, कच्चापन है, वो ख़त्म हो जाएगा। और अब हमें डालनी है इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज, जो कि है आधा कप। और प्याज को हमें फ्राई कर लेना है। हम प्याज को जब तक फ्राई करेंगे जब तक हमारी प्याज सॉफ्ट नहीं हो जाती है। तो इस तरह आप देख सकते हैं प्याज हमारी सॉफ्ट हो गई है। अब हमें इसमें paneer शामिल कर देना है जो कि हमने ग्रेट करके रखा हुआ है। इसी के साथ हम इसमें कुछ मसाले भी डाल देंगे। तो आधा टीस्पून मैं नमक डाल रही हूँ, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून धनिया का पाउडर इसमें डालेंगे और आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधा टीस्पून चाट मसाले का पाउडर और आधा टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च इसमें डाल देंगे। और अब हमें paneer को फ्राई कर लेना है। सिंपली डेढ़ से दो मिनट के लिए paneer को हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा इसको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, बस सारे मसाले हमारे paneer में अच्छी तरह से कोट हो जाएं, हम इसको तब तक पका लेते हैं। डेढ़ से दो मिनट तक पकाएंगे।
तो इस तरह हमारी paneer की Stuffing बनकर तैयार है। गैस की फ्लेम को बंद करके इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और paneer की Stuffing तैयार हो गई है। इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो अभी इसको साइड में रख देते हैं। इधर हमने जो आटा तैयार किया है उसके हमें पेड़े तैयार कर लेने हैं। तो इस तरह से दरमियाने चपाती के साइज़ के हम पेड़े बना लेंगे और इसमें थोड़ा सा सूखा हुआ आटा या फिर मैदा वगैरह डस्ट करके इसको हम रोल कर लेंगे, इसको बेल लेंगे। इसको हमें मैक्सिमम बेल लेना है, तो जितना बड़ा आप इसको बेल सकते हैं इतना बड़ा बेल लीजिएगा और जितना पतला बेल सकते हैं उतना पतला बेल लीजिएगा। अब इसके सेंटर में एक सर्विंग स्पून के बराबर Stuffing रख देंगे इस तरह से और इसको हम इस तरह से चौकोर शेप दे देंगे, क्योंकि हम चौकोर पराठे बनाने वाले हैं तो इसको हम चौकोर इस तरह से कर लेंगे। और अब हमें इसकी साइड्स को इस तरह से फोल्ड कर देना है और ये जो जोड़ है इसको अच्छी तरह से सील कर दीजिएगा। अच्छी तरह से इस तरह से दबाकर प्रेस करके इसको चिपका दीजिएगा, जिससे कि फ्राई करते टाइम ये खुलेंगे नहीं। और दूसरी साइड से भी हम इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे और अच्छी तरह से इसको सील पैक कर देंगे। अच्छी तरह से सील पैक करना ज़रूरी है, वरना फिर फ्राई करते टाइम Stuffing बाहर आ सकती है। अब हमें इस पर बेलन नहीं चलाना है, सिंपली हाथों से हल्का हल्का सा बढ़ा देना है। हमें इसको बहुत ज़्यादा पतला करके नहीं बढ़ाना है, सिंपली हल्के हल्के से इसको इस तरह से प्रेस करके सेटल कर दीजिएगा। और अब ये फ्राई करने के लिए तैयार है। तो चलिए अब इसको फ्राई कर लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर आधे से पौन कप तेल गरम कर लेंगे, क्योंकि हम इन पराठों को डीप फ्राई कर रहे हैं। आप चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई में इन पराठों का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। लेकिन कम तेल में तलना चाहते हैं, जैसे कि नॉर्मल पराठे तलते हैं, तो आप इसको वैसे भी तल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बस तलते टाइम इस बात का ध्यान रखिए, जब आप इसमें पराठा डालें तो तेल आपका प्रॉपर गर्म हो, मीडियम हॉट हो। और फ़ौरन आपको इसको पलटना नहीं है। जब पराठा थोड़ा सा सेटल हो जाएगा, थोड़ा सा फर्म हो जाएगा, तब इसके साइड को बदल दीजिएगा और दोनों तरफ से इसको फ्राई कर लीजिएगा जब तक अच्छा सा कलर इनमें नहीं आ जाता है। और इस तरह से हमारे ज़बरदस्त पराठे बनकर तैयार हैं, जो कि एकदम परफेक्टली फ्राई हुए हैं और कलर भी इनमें बहुत अच्छा आया है। तो बाकी के जितने भी पराठे हैं उनको भी हम सेम मेथड से फ्राई कर लेते हैं। और इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही जायकेदार हमारे paneer के पराठे बनकर तैयार हैं, जो कि बनाना तो बेहद आसान है और टेस्टी बहुत बनते हैं और बहुत हेल्दी भी हैं, क्योंकि paneer प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है। तो आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स वगैरह में भी दे सकते हैं, बच्चे भी इसको बहुत शौक से खाते हैं। ब्रेकफास्ट में बनाइए, हर किसी को बेहद पसंद आएंगे। तो ट्राई कीजिएगा और मुझको अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, आपके paneer के पराठे कैसे बने। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।